लड़का लड़की खुद बात करेगी, मिलने को बेचैन हो जाएगी, आपके वश में हो जाएगी। काले धागे में सात गांठ लगाकर धागा यहाँ बांध दीजिए। जी हाँ मेरे भक्तों, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल और एक असली वशीकरण विधि, असली अमल टोटका आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को, किसी भी महिला पुरुष को अपने वश में कर सकते हैं, अपना गुलाम बना सकते हैं, अपनी इच्छा अनुसार उससे कार्य करवा सकते हैं। लड़का लड़की हमेशा हमेशा आप ही के बारे में बात करेगी, आप ही के ख्यालों में वह खोया रहेगा, खोई रहेगी। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगा, करने लगेगी। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। घर बैठे बिल्कुल मुफ्त में कर सकते हैं। आज करेंगे तो कल से ही आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। यह इतनी पावरफुल विधि है कि मात्र 24 घंटे बाद से ही असर दिखाना शुरू कर देती है। तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि पता नहीं इससे मेरा काम होगा या नहीं होगा, चलो करके ही देख लेता हूँ। मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट आपको इसमें सफलता मिलेगी, आपका काम ज़रूर होगा। आपको सिर्फ काले धागे में सात गांठ लगानी है और धागे को जहां हम बताएंगे वहां पर आपको इसको बांध देना है। फिर देखिएगा इसका चमत्कार। वह व्यक्ति जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह हमेशा हमेशा के लिए आपके पास चला आएगा, आपसे मिलने के लिए, बात करने के लिए तड़पेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि यह विधि आपको कैसे और किस प्रकार से इसको आपको करना है। इसको करने के लिए आपको सबसे पहले एक कोरा कागज़ ले लीजिए, इस तरह से जो हम बता रहे हैं इस पर वो नोट कर लीजिए। सबसे बड़ी बात, यह विधि आप किसी भी दिन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको किसी विशेष दिन की भी आवश्यकता नहीं कि भाई होली, दीपावली या कुछ ऐसा विशेष त्यौहार या कुछ वो होना चाहिए। किसी भी दिन इस विधि को कर सकते हैं, ठीक है। वन टाइम का यह टोटका है, सिर्फ एक बार के करने से ही आपको इसमें सफलता मिल जाएगी। हंड्रेड परसेंट इसमें गारंटी है मेरी, ठीक है। आपको बस जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे आपको कर देना है। तो आपको क्या करना है, चलिए ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको ये कागज़ पर नोट कर लेना है। ये वशीकरण का बहुत ही पावरफुल वर्ड है, या अवल्लू ठीक है, ये आपको बोलना है या अवल्लू। बहुत ही आसान वर्ड है, एक वर्ड आपको ये बोलना है और धागे में गांठ लगानी है। आपको धागे को इस तरह से ले लेना है, ठीक है। लेने के बाद आपको या अवल्लू अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है, उसको याद करना है और बोलना है या अवल्लू। इस तरह से गांठ लगा देनी है। फिर थोड़ी सी दूरी पर इस तरह से आपको फिर से ऐसी ही या अवल्लू ये बोलना है और थोड़ी दूरी पर गांठ लगा देनी। ऐसा आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पर सात गांठ इसमें आपको लगानी है, ठीक है। अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करते हुए इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको अपने सर से सात बार इस तरह से घुमा लेना है, अपने प्यार का सात बार नाम लेना है और इसके ऊपर आपको फूंक मार देनी है, यानी दम कर देना है इस तरह से। अब इसको ले जा कर के आपको घर से बाहर जाना है। कहीं पर आपको पीपल का वृक्ष दिखाई दे, नीम का वृक्ष दिखाई दे, आपको किसी वृक्ष पर इसको बांध करके चले आना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगा, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा, तड़प उठेगी।